Hey everyone, welcome back, welcome back to the session. तो भैया आज इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं best way to study physics for NEET 2023। कौन सी बुक्स हमें फॉलो करनी चाहिए, क्या हमारा वे होना चाहिए पढ़ने के लिए, कैसे हमें अपनी प्रिपरेशन की शुरुआत करनी चाहिए, ये आज इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। और ये सेशन आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा क्योंकि इसके बाद फिजिक्स पढ़ने के तरीके को चेंज करोगे और फिजिक्स पढ़ने के तरीके को चेंज करोगे तो आपकी फिजिक्स बहुत ईजी होने वाली है। Being a average student in class 11th and 12th to a physics teacher, ठीक है, तो ये ये इतना बड़ा चेंज कैसे आया? क्योंकि मैं अपने पढ़ने के तरीके को चेंज किया और फिर उसके बाद मेरी जो फिजिक्स है वो सुधरने लगी और आज मैं एक फिजिक्स एजुकेटर हूं। ठीक है, तो भाई इस सेशन में आज यही तरीके हम ना अपनाने वाले, यही चीज के आपको बताने वाले कि भाई मैंने अपनी लाइफ में क्या क्या चेंजेस करे ताकि मुझे फिजिक्स अच्छे लगने लगी और मेरे से न्यूमेरिकल सॉल्व होने लगे और मेरे को मेरे जो कंसेप्ट है वो स्ट्रांग होने लगे। तो आ, उसके बाद आ, आ, क्या आपकी फिजिक्स सुधरेगी नहीं सुधरेगी, आप इस कमेंट सेक्शन में, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बता देना। ठीक है, तो भाई देखो, सबसे पहले तो यार बात करते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो सिर्फ क्या करते हैं कोचिंग में जाके या फिर ऑनलाइन कोचिंग में या फिर ऑफलाइन कोचिंग में अपना आ, सिर्फ इससे अपने टॉपिक्स क्लियर करेंगे and no self study, and no self study जो कि मैं अपने क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में करता था। ठीक है, जब मैं एक स्टूडेंट था तो मैं सेल्फ स्टडी भी एक ज्यादा ध्यान नहीं देता था। दैट्स वाई जो मेरे कंसेप्ट थे वो इतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं थे और जो मेरी फिजिक्स थी वो इतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं थी। हाँ, मुझे ऑनलाइन और जो भी क्लासेस थी ऑफलाइन, मतलब जो भी क्लासेस थी उसके अंदर मुझे बहुत अच्छे से समझ आता था। मेरे एजुकेटर्स, मेरे टीचर्स बहुत अच्छे थे, मुझे बहुत अच्छे से समझ आता था, लेकिन मैं उन चीजों को रिवाइज नहीं करता था। अब जब चीजें रिवाइज नहीं करता था तो चीजें मेमोराइज नहीं होती थी। अब वही चीज मान लो दो तीन चैप्टर बाद यूज होनी है तो मुझे वो चीज भूल जाया करती थी, फिर मुझे पीछे दोबारा उसी चैप्टर पे जाना पड़ता था, उसको रिवाइज करना पड़ता था और फिर जाके अगले चैप्टर पे जाता था। इसलिए ये बहुत सारा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता था और फिर आ, मेरा बैकलॉग आना शुरू हो जाता था। बैकलॉग आने के साथ साथ मैं बहुत पीछे रह जाता था और मेरी प्रिपरेशन इतनी अच्छी से नहीं हो पाई। ठीक है, तो भाई अब ये सेल्फ स्टडी क्या है, मान लो मैं आपको क्या बोल रहा हूं, अगर आप कोचिंग के लिए जा रहे हो और आपका थ्री टू फोर आवर्स लेके चलते हैं, थ्री आवर्स आपका कोचिंग के लिए जा रहा है, अगर थ्री आवर्स आपका ऑनलाइन कोचिंग के लिए जा रहा है, आपकी ऑनलाइन क्लासेस है, अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे हो तो जनाब तीन आवर आपको कम से कम सेल्फ स्टडी करनी है। लेकिन मैं तो ये बोलूंगा टू से मल्टीप्लाई करके सिक्स आवर्स अगर आप सेल्फ स्टडी कर पाओ तो। लेकिन अगर आप कोचिंग में या फिर अपनी ऑफलाइन या ऑनलाइन कोचिंग में सिक्स आवर्स के लिए जा रहे हो तो सिक्स आवर्स के साथ साथ आपको सिक्स आवर्स की सेल्फ स्टडी भी चाहिए होगी, क्योंकि सेल्फ स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। कंसेप्ट को मेमोराइज करना, उसके क्वेश्चंस लगाना, उसकी प्रैक्टिस करना, ये सारा सेल्फ स्टडी पे बेस्ड है, ये सारा सेल्फ स्टडी पे। तो भाई पहला पहला हमारा जो पॉइंट रहने वाला है दैट इज सेल्फ स्टडी. आपको किस तरीके से सेल्फ स्टडी करनी है, क्योंकि अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करोगे तो चीजें बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जाएंगी। तो पहला पॉइंट आ जाएगा हमारे पास सेल्फ स्टडी, ठीक है। और फिर उसके बाद आता है स्टडी मटेरियल। देखो यार, ये स्टडी मटेरियल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग क्या करेंगे, उनको ये तो पता नहीं होगा सर ये नीट का क्वेश्चन है या नहीं है, या सर ये सीबीएसई बेसिस। देखो सीबीएसई वाले नीट वाले सीबीएसई का क्वेश्चन कर रहे हैं, अच्छा लगता है, लेकिन जब अगर मान लो हमारे जो नीट वाले बच्चे हैं वो नीट वाले बच्चे मेंस और एडवांस के क्वेश्चन सॉल्व करने लग जाते हैं तो भाई उनके लिए वो रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं फिर बोलूंगा आपका study material to the point होना चाहिए जो नीट कैटेगरी वाले बच्चों को हेल्प करे। मेंस और एडवांस की तरफ हम नहीं जाएंगे। कोई मोस्टली बच्चे क्या करेंगे, प्रिपरेशन तो नीट की कर रहे हैं, क्वेश्चन एडवांस के लगा रहे हैं, फिर क्वेश्चन हो नहीं रहे, सर ये बोल देते हैं सर फिजिक्स समझ नहीं आ रही। तो भाई एडवांस की क्वेश्चन की तरफ नहीं जाना है, have to select a proper study material. वो कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा, मैं आपको बताने वाला हूं। बहुत बढ़िया सा स्टडी मटेरियल सिलेक्ट करो और, और सिलेक्शन ऑफ मटेरियल अगर आपकी अच्छी है, अगर आपका स्टडी मटेरियल, आपका एजुकेटर अच्छा है, आपका टीचर अच्छा है, तो आप बहुत बढ़िया तरीके से नीट को प्रिपेयर कर सकते हो और बहुत इजीली प्रिपेयर कर सकते हो। ऐसा नहीं होगा अभी नीट बहुत डिफिकल्ट है, यार नीट बहुत आसान है। बहुत आसान इसलिए क्योंकि हमारी जो स्ट्रैटेजीज है वो अच्छी है। अगर हम अपनी स्ट्रेटेजी और प्लानिंग को अच्छा रखते हैं ना तो हमारी प्रिपरेशन अच्छी है, लेकिन हमारी प्लानिंग अच्छी नहीं है तो हमारी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है। अब कंसेप्ट तो यार वही रहने वाले हैं, आप आगे से दो साल बाद भी पढ़ोगे, एक साल बाद भी पढ़ोगे, तब भी कंसेप्ट वही रहने वाले हैं। लेकिन अगर आपकी प्लानिंग अच्छी होगी तो वो कंसेप्ट को आप इंप्लीमेंट कर पाओगे, उन कंसेप्ट को मेमोराइज कर पाओगे। अगर कंसेप्ट को मेमोराइज कर पाओगे तो चीजें आसान बन जाएंगी। तो चीजें आसान बन जाएंगी। तो पहला सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है ताकि चीजें मेमोराइज हो। दूसरा स्टडी मटेरियल अच्छा जरूरी है ताकि आप लोग आ, उसी आ, लेवल पे रहो जिस लेवल पे आपको रहना चाहिए। आप उससे आगे वाले लेवल पे भी नहीं रहो और नीचे वाले लेवल पे भी नहीं रहो। ना हमने आगे जाना ना हमने पीछे रहना, हमने उसी लेवल पे रहना है क्योंकि हमें नीट फोड़ना है, नीट के थोड़े से ऊपर वाले लेवल वाले क्वेश्चन लगा लेंगे, ठीक है। अब मेंस फोड़ना है तो एडवांस लेवल के क्वेश्चन थोड़े बहुत लगा लेंगे, ऐसे ही बोल रहा हूं ना। लेकिन आपको बताएगा कौन भी ये ये क्वेश्चन नीट में आना है या नहीं आना, एक अच्छा एजुकेटर, ठीक है। तो फिर आ, क्या बताऊंगा, selection of teacher. Selection of teacher is most important क्योंकि आपको पता होना चाहिए कौन सा टीचर कैसा पढ़ा रहा है। आपका favourite teacher जो होगा उसके uh, मतलब वो आपको चीजें सिखाने के साथ साथ ये भी बताए भी आपके एग्जाम में चीजें आनी कैसे हैं, आपको कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो ये मेरी तरफ से स्ट्रैटेजी, ये बेस्ट वे है फिजिक्स पढ़ने का। आपका स्टडी मटेरियल अच्छा हो, आपका टीचर अच्छा हो, आपको सेल्फ स्टडी करने का टाइम मिले तो आपकी प्रिपरेशन, आपकी प्रिपरेशन नंबर वन चलने वाली है, ठीक है। फिर जो हम सब कुछ भूल जाते हैं और सारी किताबें पढ़ लेते हैं लेकिन इस किताब को भूल जाते हैं। जिसने इस किताब के साथ, इस बुक के साथ छेड़खानी की ना भाई, उसका नीट का नीट का पेपर छड़ जाएगा। अब 2022 नीट की बात करूं तो भाई डायरेक्ट क्वेश्चन एनसीईआरटी से लाइन टू लाइन आए हुए थे, सर हमें तो पता नहीं चले। भाई तुम लोग ध्यान रखना जो ड्रॉपर बच्चे हैं, एक बार उठा के एनसीईआरटी पढ़ना और फिर क्वेश्चन मैच करना, डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपके 50 में से 20 क्वेश्चन डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस्ड है। डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस का मतलब है आपको उसके अंदर एनसीईआरटी से चीजें मिलेंगी, डायरेक्ट लाइनें लिखी हुई मिलेंगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है एनसीईआरटी प्रैक्टिस करना। अब यार एनसीईआरटी क्वेश्चन करें कैसे, कैसे कौन कराएगा, ये सारा कुछ आपको बताने वाले हैं। तो ये हमारी प्लानिंग रहनी चाहिए पूरे साल के लिए। सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है। अगर चार घंटे की कोचिंग के लिए जा रहे हैं तो चार घंटे की सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है। और अगर हम फिर उसके बाद स्टडी मटेरियल अपना अच्छा सा सिलेक्ट करना जरूरी है। सिलेक्शन ऑफ टीचर बहुत अच्छी है, मतलब आपको टीचर का सिलेक्शन करना आना चाहिए। और फिर उसके बाद NCERT, NCERT is most important, क्योंकि मैं फिर बोल रहा हूं मोस्ट ऑफ द आपके जो क्वेश्चंस है वो एनसीईआरटी आने वाले हैं, ठीक है। अब ये कैसे होगा सर? देखो मेरा नाम Vishal Khattar है, five, five plus year of teaching experience है, नीट कोच हूं, mentor, one plus lakh of, one lakh plus NEET aspirant और मल्टीपल रैंकर्स मैंने प्रोड्यूस करे, ठीक है। अब मैं आपको ये थोड़ा सा आइकॉनिक Subscription और प्लस Subscription के बारे में बता दूं नीट के अंदर यहाँ पे आपको क्या-क्या benefits मिलेंगे जिससे आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब सुधर जाएगी और नीट क्वालिफाई हो जाएगा। Live classes, weekly test, structure code, unlimited access मिलेंगे आपको। और, अ, अगर आप आइकॉनिक Subscription लेते हो तो personal guidance, test analysis, expert guidance, guidelines और, अ, स्टडी मटेरियल, साथ साथ स्टडी प्लानर। देखो मैंने बोला प्लानिंग, प्लानिंग हो रही है, टेस्ट हो रही है, गाइडेंस मिल रही है और स्टडी मटेरियल बन रहा है। स्टडी मटेरियल समझ रहे हो ना, जो अभी बोला स्टडी मटेरियल हमें चाहिए होता है वो आपको मिलेगा। एक्सपर्ट गाइडेंस मिलेगी, जो एक्सपर्ट्स है इसके अंदर वो आपको गाइड करेंगे इसके अंदर। तो चीजें वही है, हम वही चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं Unacademy आइकॉनिक Subscription में, जो चीजें हमारी फिजिक्स या किसी भी सब्जेक्ट को सुधार सकती हैं, किसी भी सब्जेक्ट को सुधार सकती हैं। So I will insist you, आप लोग, अ, इस, अ, Subscription को खरीद सकते हो, इस Subscription के अंदर, अ, एनरोल हो सकते हो, लेकिन, अ, crack NEET UG with Unacademy plus and iconic Subscription. आपको सीबीएसई प्लस और नीट आइकॉनिक नीट प्लस के साथ ये हम, अ, Subscription दे रहे हैं। इसके अंदर कुछ ऑफर्स चल रहे हैं, 47% ऑफ तक चल रहे हैं। और K H A double T A R Khattar 10 का यूज करके आप इसके अंदर मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हो। ये कोड यूज कर लेना K H A double T A R Khattar 10 का यूज करके आप इसके अंदर मैक्सिमम benefits उठा सकते हो। और ये benefits, अ, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले। मैं आपको बता दूं नीट के लिए हमारा ये आया, Arjuna Batch 2.0 ये लॉन्च हो रहा है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ, अ, जुलाई को फॉर NEET UG 2023। और आप इसके अंदर एनरोल हो सकते हो आइकॉनिक या फिर प्लस Subscription के साथ। कौन सा कोड यूज करके, KHATTAR10 का यूज करके। ये कोड मैं आपको बता रहा हूं K H A double T A R, ये KHATTAR10 का यूज करके। मैं आपको क्यों बोल रहा था अभी गा-, आपका टीचर अच्छा होना चाहिए। देखो इसके अंदर इंडिया के सबसे best teachers, Ritu ma'am biology के लिए, अनुराग तिवारी सर बायोलॉजी के लिए, अन-, अरविंद सर और मैं आपको फिजिक्स पढ़ाने वाले, सौरभ शर्मा ऐसे सर के नाम से जाने जाते हैं सर, और, अ, इन्होंने multiple rankers, single digit ranks produce करे हैं Unacademy पे रह के, ठीक है। तो भाई ये, ये बहुत बढ़िया बढ़िया टीचर्स आपको पढ़ाने वाले हैं मेरे साथ, ठीक है, मेरे साथ बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स पढ़ाने वाले हैं। तो भाई Arjuna Batch 2.0 के अंदर एनरोल हो सकते हो KHATTAR10 का यूज करके। और आपको बता दूं जबरदस्त मजा आ रहा है उन क्लासेस को चलाते हुए, ठीक है। तो ये 2.0 वर्जन के अंदर आप लोग एनरोल हो सकते हो और आप अपना 20% Subscription ले सकते हो। इस ऑफर को एक्सटेंड किया गया है ऑन पॉपुलर डिमांड, ये डिमांड बहुत बहुत बढ़ती जा रही थी भाई सर थोड़े दिन के लिए और चला दो इस ट्वेंटी परसेंट ऑफ को ताकि हम इस कोर्स के अंदर एनरोल हो सके, तो इसको एक्सटेंड कर दिया गया। फिर बोल रहा हूं KHATTAR10 का यूज करके आप लोग इसके अंदर एनरोल हो सकते हो। जो पॉइंट मैंने आपको बताए हैं वो सारे पॉइंट इसके अंदर कवर होंगे। Will provide you self study, self study guidance, guidance देंगे कैसे सेल्फ स्टडी करनी है, किस तरीके से पढ़ना है, स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाएगा। टीचर्स आपके बहुत बढ़िया बढ़िया सबसे ऑसम टीचर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे और, uh, एनसीईआरटी आपको बढ़िया तरीके से कराई जाएगी, बहुत अच्छे तरीके से आपको एनसीईआरटी कराएंगे। तो मैं तो यही बोलूंगा आज ही आप लोग, uh, एनरोल हो जाओ, uh, अपने इस Unacademy Arjuna Batch के अंदर, Unacademy NEET के जो हमारे पास, uh, Arjuna Batch 2.0 के अंदर। तो आपको ये best way to, uh, to study physics for NEET 2023 में आप बेस्ट स्कोर लेके आओगे, ठीक है। तो thank you so much for the, uh, for watching the session. और भाई इस, uh, सेशन को अब फटाफट से लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। और, uh, बेल, बेल आइकन को प्रेस करना तो भूलना ना, ताकि आपको हमारी videos की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much. आ जाइए फिर, uh, फोड़ते हैं Unacademy पे आ जाओ, फोड़ेंगे फटाफट से इस, uh, NEET 2023 को। Thank you so much.